दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज से हम मध्य प्रदेश ऑब्जेक्टिव स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए पहले जो भी हुआ, जिस तरह से हम स्टार्ट करते थे लेकिन पूरा नहीं कर पाते थे, इसको निसंदेह हम पूरा करेंगे और हर दिन आपको एक वीडियो मिलेगा। इसमें लगभग हम 2000 से ज़्यादा ही इसमें क्वेश्चन करेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के, और ऑब्जेक्टिव अकेले ही नहीं करेंगे, इसका हम डिस्क्रिप्शन हर वीडियो में हर क्वेश्चन का हम इसमें डिस्क्रिप्शन इसमें हम अच्छे से करेंगे। मतलब कि एक क्वेश्चन से आपके तीन चार क्वेश्चन कंप्लीट होंगे। बस आपका सहयोग इसमें चाहिए। आप लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों को और कमेंट्स करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आप देख रहे हैं। प्रश्न है, रामगढ़ के की किस रानी ने अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध किया था? तो रामगढ़ की किस रानी ने अंग्रेजों के विरुद्ध जो है युद्ध किया था? तो इसका आंसर रहेगा रानी अवंतीबाई। ठीक है, किसने किया था? रानी अवंतीबाई ने जो है युद्ध किया था। इन्होंने कब किया था? भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम मतलब कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने भाग लिया था। ठीक है, और इसके अलावा रामगढ़ की रानी रेवांचल में मुक्ति आंदोलन की सूत्रधार भी रही थी। कब रही थी? अठारह सौ सत्तावन में ही यह रही थी। यहाँ पर आपको दिख रही होंगी रानी लक्ष्मीबाई। तो आपको रानी लक्ष्मीबाई का तो पता है, यह रानी लक्ष्मीबाई झांसी की रानी थी। रूपमती मांडू की जो है यह रानी थी, बाज बहादुर, ठीक है, राजा थे। और यहाँ पर आपको दुर्गाबाई दिख रही है, मतलब कि यह दुर्गावती की बात हो रही है। दुर्गावती भी जो है गढ़ा मंडला की शासिका थी। यह अकबर के समय में ये यह मंडला में शासन किया करती थी। तो उम्मीद करता हूँ आपको इसमें अच्छे से समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं यहाँ पर, मध्य प्रदेश हस्तशिल्प निगम कहाँ स्थित है? तो इसका सिंपल आंसर है, बिल्कुल सरल है, कहाँ पर स्थित है? भोपाल में यह स्थित है। लेकिन इसकी डेट मैं आपको बता दूं, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1972। कब हुई थी दोस्तों? 1972 में इसकी स्थापना हुई थी। अब आप यहाँ पर कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सर हमने तो उन्नीस सौ इक्यासी पढ़ा है। तो पहली चीज़ आप देख लीजिए, मध्य प्रदेश हस्तशिल्प निगम, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। और जहाँ पर मध्य प्रदेश हस्तशिल्प विकास निगम में दिया जाए तो उसकी स्थापना 1981 में हुई थी। लेकिन दोनों का मुख्यालय कहाँ पर है? भोपाल में स्थित है। आप याद रखें, यह जो हस्तशिल्प निगम है इसका हम कार्य भी देख लेते हैं क्या है, इसके उद्देश्य देख लेते हैं क्या है। हस्तशिल्प कला के विकास में सहयोग देना और निगम कारीगरों, मतलब कि जो कारीगर हैं और उनको सहकारी समितियों को आर्थिक सहायता देना। ठीक है, इस क्षेत्र में जो काम कर रहे हैं कारीगरों को सरकारी सहायता देना इसका मुख्य काम है। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं यहाँ पर, जबलपुर सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ? तो जबलपुर सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ दोस्तों? तो इसका आंसर रहेगा वर्ष 1923 में इसको प्रारंभ किया गया। झंडा सत्याग्रह हम इसको नाम से जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, लोक कथाओं में वर्णित आल्हा उदल सेनापति थे।
तो लोक कथाओं में वर्णित आला उदल किसके सेनापति थे? तो हम यहाँ पर देख लें, सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट रहेगा। क्या रहेगा? चंदेल शासकों के है जो है सेनापति थे। यह बहुत पराक्रमी थे और बहुत प्रतापी, दोनों भाई थे सगे, और बुंदेलखंड के महोबा के वीर यह जो है योद्धा थे। चलिए आगे चलते हैं हम और नेक्स्ट प्रश्न हम इसमें देखते हैं। मांडू के शासक बाज बहादुर किस शासक के समकालीन थे? तो जो बाज बहादुर थे किस शासक के समकालीन थे? हमने ऊपर देखा था, इनकी पत्नी का नाम क्या था? रूपमती। ठीक है, तो यह किसके समकालीन थे? अकबर के यह समकालीन थे। तो अब इनके बारे में हम देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो जो क्वेश्चन बनेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि मांडू का अंतिम स्वतंत्र शासक कौन था? मुगल काल की बात हम कर रहे हैं, तो कौन था दोस्तों यहाँ पर? बाज बहादुर अंतिम स्वतंत्र शासक थे। और इनके समकालीन तो आपको पता ही है, अकबर हैं। अकबर ने, अकबर की सेना और बाज बहादुर की सेना के मध्य में 1570 में, याद रखें 1570 में युद्ध हुआ, जिसमें बाज बहादुर हारे और इसमें इस युद्ध में बाज बहादुर मारे भी गए थे। चलिए आगे चलते हैं हम और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है किस जिले में अशोक के शिलालेख पाए गए हैं? तो कौन सा जिला जहां पर अशोक के शिलालेख पाए गए हैं? तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा दतिया में। कहां पर पाए गए हैं? दतिया में अशोक के शिलालेख पाए गए, पाए गए हैं। मौर्य राजवंश के सम्राट अशोक ने कुल 33 कितने 33 अभिलेख प्राप्त हुए हैं, जिन्हें अशोक ने स्तंभों, चट्टानों और गुफाओं की दीवारों में अलग-अलग समय में इनको निर्मित करवाया था, इनको खुदवाया था। लेकिन अशोक के जो मुख्य शिलालेख उनकी संख्या कितनी है? 14 है। ठीक है, कितनी है? उनकी संख्या 14 है। और मध्य प्रदेश में एक ऐसा इनका अभिलेख पाया जाता है, ठीक है, अभिलेख इनका मध्य प्रदेश में पाया जाता है, कहाँ पर? दतिया में। लेकिन दतिया के अलावा कटनी में भी इनका एक अभिलेख मिला हुआ है। याद रखें, यदि दतिया ऑप्शन में ना रहे, कटनी ऑप्शन में रहे तो कंफ्यूज ना है, आप कटनी इसमें आंसर लगा के करेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, गोविंद दास एवं पंडित द्वारिका प्रसाद मिश्र के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ नमक सत्याग्रह किस नगर से शुरू हुआ था? बिल्कुल सिंपल प्रश्न है, ठीक है। कहाँ से हुआ था? जबलपुर से हुआ था। सेठ गोविंद दास और पंडित द्वारिका प्रसाद मिश्र के जो है नेतृत्व में नमक सत्याग्रह जबलपुर से हुआ था। डेट यदि आपसे पूछ ले कब हुआ था, तो 6 अप्रैल 1930। कब हुआ था? 6 अप्रैल 1930 को इसकी शुरुआत हुई थी। इसके साथ में एक प्रश्न और बनता है और कई बार एग्जाम में आ चुका है। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के सिवनी में जो है दुर्गा शंकर मेहता के नेतृत्व में मध्य प्रदेश के सिवनी के गांधी चौक से वर्ष 1930 में ही नमक सत्याग्रह हुआ था। यदि आपसे सिवनी पूछ ले तो यहाँ पर इसका नेतृत्व किसने किया था? दुर्गा शंकर मेहता जी ने किया था। अगला प्रश्न हम देखते हैं, मराठा के पराभव के बाद किसने भोपाल में स्वतंत्र नवाबों का शासन स्थापित किया था? मराठों के अंत के बाद में भोपाल में स्वतंत्र नवाबों का शासन किस की स्थापना किसने की थी? दोस्त मोहम्मद खान ने। किसने की थी दोस्तों? दोस्त मोहम्मद खान ने इसकी स्थापना भोपाल में की थी। भोपाल में स्वतंत्र नवाबी राज्य की स्थापना की थी, याद रखें आप। और इनके बारे में हम कुछ देख लेते हैं, जैसे कि दोस्त मोहम्मद खान का मकबरा भी है भोपाल में, जो कि 1742 में कब हुआ था? 1742 में इसको निर्मित करवाया गया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, किस शासक के द्वारा मंदसौर के किले का निर्माण कराया गया? तो कौन सा शासक है जिसके द्वारा मंदसौर के किले का निर्माण करवाया गया? तो इसका आंसर रहेगा अलाउद्दीन खिलजी। कौन रहेगा दोस्तों? अलाउद्दीन खिलजी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। जो मंदसौर का किला है इसको हम दसपुर किला के नाम से भी जानते हैं। आप नोट करते जाइए कहीं पर, इसको हम दसपुर किला के नाम से भी हम इसको जानते हैं। चलिए, और इन्होंने कब निर्मित करवाया था दोस्तों? चौदहवीं शताब्दी में। कब निर्मित हुआ था इसको? चौदहवीं शताब्दी में इसको निर्मित किया गया था। चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पर, किस राजा ने उज्जैन में जंतर मंतर वैधशाला, ठीक है, यहाँ पर देखिए सुधार लीजिए इसको थोड़ी, वैधशाला है इस तरह से, वैधशाला की स्थापना की थी। तो कौन सा राजा ने कराया था दोस्तों इसको? तो आपको पता होना चाहिए, कई बार आपने पढ़ा होगा, सवाई जयसिंह, यह जयपुर के राजा थे सवाई जयसिंह। इन्होंने भारत में जो है उज्जैन, मथुरा, दिल्ली, वाराणसी ऐसी कुल पाँच वैधशालाओं का निर्माण करवाया था। इनमें से पहली वैधशाला कहाँ पर बनवाया था? दिल्ली में इन्होंने पहली वैधशाला बनवाया था। और, और पहली जो वैधशाला थी वह कब बनी थी? 1724 में। याद रखें 1724 में इसको इन्होंने बनवाया था। और जो, जो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं उज्जैन की जंतर मंतर वैधशाला की, यह जो है शहर के दक्षिण में और क्षिप्रा के दाहिनी में जयसिंहपुर नामक एक स्थान है उज्जैन में, यहाँ पर इसमें इसको निर्मित की गई है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, होशंगाबाद शहर के संस्थापक कौन थे? बिल्कुल सरल प्रश्न है, होशंग शाह। कौन थे दोस्तों? होशंग शाह जो है होशंगाबाद शहर के संस्थापक थे। इनके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं होशंग, होशंग शाह के बारे में। देखिए जो होशंग शाह थे यह मालवा के द्वितीय सुल्तान थे। कौन थे दोस्तों? द्वितीय सुल्तान थे। इनको हम होशंग शाह गौरी के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने पंद्रहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना की थी। कब की थी? पंद्रहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना की थी। होशंगाबाद शहर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, अहिल्याबाई निम्न में से किस राजवंश से संबंधित हैं? बिल्कुल सरल प्रश्न है, तो किस राजवंश से संबंधित हैं? होलकर राजवंश से संबंधित हैं।
चलिए इनका हम देख लेते हैं अहिल्याबाई के बारे में, क्योंकि अहिल्याबाई बहुत महान शासिका थी और इन्होंने जो इनका जन्म जो हुआ था यह महाराष्ट्र में हुआ था 1725 में। कब हुआ था? महाराष्ट्र में 1725 में इनका जन्म हुआ था। इनका विवाह खांडे राव किससे हुआ था? खांडे राव के साथ में इनका विवाह हुआ था, लेकिन खांडे राव अल्पायु में ही जो है स्वर्ग सिधार गए और इसके बाद में जो राजकाज था अहिल्याबाई ने ही संभाला और इन्होंने अपनी राजधानी महेश्वर को अपनी राजधानी बनाया और इंदौर में भी इन्होंने आपने देखा होगा राजवाड़ा जो है इन्हीं के द्वारा निर्मित किया गया, इन्हीं के द्वारा शासन यहाँ पर चलाया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, इनमें से कौन से शहर ने छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में भारतीय शहरीकरण की दूसरी लहर के दौरान अवंती राज्य की राजधानी के रूप में कार्य किया था? सीधी सी बात है, उज्जैनी। कौन है दोस्तों? उज्जैनी पहला ऑप्शन रहेगा, उज्जैन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए, अच्छा आपको पता होना चाहिए छठवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व में हमें उज्जैन से बहुत सारे ऐतिहासिक प्रमाण भी देखने को मिलते हैं और जो भारत की 16 महाजनपद थी उनमें से एक अवंती महाजनपद भी थी और अवंती को दो पार्टों में डिवाइड किया गया था, उत्तरी जो है अवंती और दक्षिणी अवंती। इनकी राजधानी भी अलग-अलग थी। तो उत्तरी अवंती थी जो उसकी राजधानी उज्जैन थी और दक्षिणी अवंती की राजधानी महिष्मती थी। यहाँ से इतने ही क्वेश्चन बनते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं। सिंधिया ने ग्वालियर राज्य के पहले मराठा महाराज कौन थे? सिंधिया के ग्वालियर राज्य के पहले मराठा महाराज कौन थे? यहाँ पर पूछा है आपसे कि देखिए थोड़ा सा अलग तरह से टाइप हो गया है इसमें। तो यहाँ पर देखिए ग्वालियर के संस्थापक, सिंधिया वंश के संस्थापक यदि आपसे पूछ ले तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसका आंसर रहेगा रानोजी सिंधिया। कौन रहेगा? रानोजी राव सिंधिया इसके संस्थापक थे। जो थे यह महाराष्ट्र के पाटिल जानकोजी राव के पुत्र थे। कहाँ के थे? यह महाराष्ट्र के रहने वाले थे और महाराष्ट्र के जो पाटिल जानकोजी राव थे इनके यह पुत्र थे और इन्होंने सिंधिया वंश की स्थापना ग्वालियर में की। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश के गोंड राजाओं की राजधानी रामनगर के निर्माता राजा कौन थे? जो रामनगर है इसको किसने निर्मित किया था? तो आंसर इसका क्या रहेगा दोस्तों? हृदय शाह। किसने किया था? हृदय शाह ने किया था। मध्य प्रदेश का मंडला जिला हमें पता है बहुत प्राचीन और है और प्राचीन काल में और मध्यकालीन काल में गोंड राजाओं ने अपने स्मारकों से इसको अपनी सम, जो है एक समृद्धशाली स्थली बना दिया था। आगे हम देखते हैं कि गोंड राजाओं की राजधानी राम, रामनगर थी।
इनकी हम थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं कि इन्होंने अपनी राजधानी को आखिरकार रामनगर क्यों ले गया। देखिए सबसे पहले देखिए यहाँ पर सोलह सौ इकसठ में, सोलह सौ इक्यावन सॉरी सिक्सटीन फिफ्टी वन ईस्वी में जुझार सिंह बुंदेला का छोटा भाई जो थे पहाड़ सिंह बुंदेला ने चौरागढ़ पर आक्रमण कर दिया। कहाँ पर आक्रमण कर दिया? चौरागढ़ पर इन्होंने आक्रमण कर दिया। इस आक्रमण के समय गढ़ा के शासक कौन थे? हृदय शाह थे। ठीक है, गढ़ा के शासक हृदय शाह थे। इस आक्रमण के फलस्वरूप चौरागढ़ सदा के लिए गोंड राजाओं के अधिकार से निकल गया। और जब चौरागढ़ इनकी राजधानी थी तो इनको कहीं नई राजधानी तो बनानी थी, तो इन्होंने रामनगर को अपनी राजधानी बनाया। रामनगर जो है मंडला से सत्रह किलोमीटर दूर स्थित है, नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। मांडू के सुल्तान बाज बहादुर को किसने पराजित किया था? हमने ऊपर भी देख लिया यह प्रश्न को। तो मांडू के सुल्तान बाज बहादुर किसने पराजित किया था? अकबर ने जो है इसको पराजित किया था। चलिए, और जो अकबर और जो बाज बहादुर थी इनकी सेना के बीच में युद्ध कब हुआ था दोस्तों? इनकी सेना के बीच में युद्ध हुआ था पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में सारंगपुर में। याद रखने, सारंगपुर एक स्थान का नाम है और यह प्रश्न बन चुका है। तो सारंगपुर में इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ था। चलिए आगे चलते हैं हम और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है पंद्रह सौ सत्रह में ग्वालियर के राजा विक्रमादित्य को किसने हराया था? तो पंद्रह सौ सत्रह में ग्वालियर के राजा विक्रमादित्य को किसने हराया था? इब्राहिम लोधी ने हराया था। किसने हराया था दोस्तों? इब्राहिम लोधी ने इनको हराया था। जो राजा विक्रमादित्य थे यह ग्वालियर रियासत के प्रतापी राजा मानसिंह तोमर के पुत्र थे। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, मौर्य युग में मालवा का पश्चिमी भाग अवंतिका कहलाता था, जबकि इसकी जिसकी राजधानी उज्जैनी तथा इसका पूर्वी भाग, देखिए यहाँ पर, तो इसका पश्चिमी भाग क्या था दोस्तों? इसका पश्चिमी भाग अवंतिका कहलाता था, जिसकी राजधानी उज्जैनी थी, और पूर्वी भाग अकरा कहलाता था। याद रखें यहाँ पर, ठीक है, एक मेरे लिए भी है ना सकता, अकरा कहलाता था। उसकी राजधानी क्या थी? तो दोस्तों इसकी राजधानी क्या थी? तो आपको याद होना चाहिए विदिशा। ठीक है, इसकी राजधानी क्या थी? विदिशा इसकी राजधानी थी। इसके बारे में हम थोड़ा डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। तो मौर्य युग में मालवा के पश्चिमी भाग अवंतिका कहलाता था, जिसकी राजधानी उज्जैनी थी, आपने देख लिया, और पूर्वी भाग को हम अकरा कहते थे, जिसकी राजधानी विदिशा थी। याद रखें आप, कंफ्यूज ना है इसमें।
मालवा के ये भाग जो है चंद्रगुप्त मौर्य से लेकर अशोक के काल तक इसी तरह से दो दो भागों में डिवाइड रहे। प्राचीन नगर जो विदिशा है उसके आसपास के क्षेत्र को अपनी भौगोलिक विशिष्टता के कारण हम पढ़ते हैं, इसको दर्शन और दसान के नाम से हम जानते हैं, मतलब कि 10 किलो वाला क्षेत्र, ठीक है, 10 किलो वाला जो क्षेत्र था इसको हम किस नाम से जानते थे? दर्शन या दसान के नाम से जानते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, नरेश मंधाता के पुत्र जिसने गंधर्वों को हराया कौन थे? तो दोस्तों कौन थे वह? पुरुकुत्स, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। क्या रहेगा दोस्तों? बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। जो मंधाता थे इक्ष्वाकु वंशी राजा थे। कौन थे? इक्ष्वाकु वंशी राजा थे जो अयोध्या पर राज्य करते थे। मंधा का जो मंधाता का विवाह यादव नरेश ससबिंदु की कन्या बिंदुमती से हुआ था। यह प्रश्न पूछा गया है किसी एग्जाम में व्यापम के, तो बिंदुमती से इनका विवाह हुआ था जिनके तीन पुत्र हुए, मुचुकुंद, अम्बरीक और पुरुकुत्स। इसी के बारे में हम यहाँ पर देख रहे हैं पुरुकुत्स, ठीक है। पुरुकुत्स और जो मुचुकुंद थे भगवान श्री राम के पूर्वज और सूर्यवंश कुल के राजा थे। पुरुकुत्स ने नागा जनजाति की राजकुमारी नर्मदा से शादी की थी। याद रखें किससे? नागा जनजाति की जो राजकुमारी थी नर्मदा, नर्मदा नदी के नाम से हम जिनको मतलब नर्मदा नदी है, इन्हीं से विवाह किया था, ऐसी हमें कथा मिलती है। और पुरुकुत्स ने गंधर्वों को हराया था। किसको हराया था? इनने गंधर्वों को हराया था। इसको आप नोट डाउन कर लें, हिस्ट्री स्पेशल जोड़ दिया mppsc ने भी, तो इस तरह के क्वेश्चन बनने की संभावना ज़्यादा हो गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, शहीद चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म भावरा अलीराजपुर में कब हुआ था? सबको पता होना चाहिए यह प्रश्न। तो जो है इनका जन्म कब हुआ था? तो आंसर रहे इसका 23 जुलाई 1906 को। कब हुआ था? 23 जुलाई 1906 को इनका जन्म हुआ था। इनके बचपन का नाम तो आपको पता होना चाहिए। इनके बचपन का नाम पंडित हरिशंकर ब्रह्मचारी था। और वो कथा तो आपको याद है, जब यह गिरफ्तार हुए तो अपना नाम आज़ाद बताया। क्या बताया था? आज़ाद बताया था। और अल्फ्रेड पार्क में 27 फरवरी 1931 को स्वयं गोली मारकर अमर शहीद यह हो गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न हम यहाँ पर देखते हैं, अमझेरा रियासत का संबंध किस जिले से है? तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? धार जिले से है। किससे है? धार जिले से इसका संबंध है। यह एक मध्यकालीन नगर था जो पश्चिमी मध्य प्रदेश के जो मालवा क्षेत्र यहाँ पर स्थित है।
अगला प्रश्न हम देखते हैं यहाँ पर। प्रश्न है, राजा नल की राजधानी नरवर मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो कौन सा जिला है दोस्तों है? यह इसका नाम रहेगा शिवपुरी। क्या है? शिवपुरी में यह स्थित है। यह एक ऐतिहासिक नगर है। प्राचीन काल में राजा नल की राजधानी थी। किसकी? राजा नल की राजधानी थी। और महाभारत में भी नरवर का उल्लेख निषद नगर नाम से हमें मिलता है। यदि आपसे पूछ ले इस रेफरेंस में कि महाभारत काल में जो जो नगर है, ठीक है, तो इसको हम किस नाम से जानते थे? जो नरवर नगर है इसको हम किस नाम से जानते थे? निषद के नाम से हम इसको जानते थे। यह शिवपुरी से 41 किलोमीटर की दूरी के आसपास में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं यहाँ पर, जनरल दोस्त मोहम्मद खान वास्तव में क्या थे? तो इसका आंसर रहेगा यह एक अफगान थे। कौन थे दोस्तों? यह एक अफगान थे। इस प्रश्न को हमने ऊपर भी देख लिया है। आपको पता होना चाहिए कि दोस्त मोहम्मद खान ने 1722 में, कब दोस्तों? 1722 में भोपाल को अपनी राजधानी बनाया और इनके जो वंशज थे इन्होंने लगभग 200 से भी अधिक साल भोपाल पर इन्होंने शासन किया और 1728 में इनकी मृत्यु के इनकी मृत्यु हो गई। इनका एक मकबरा भी है भोपाल के फतेहगढ़ में जो स्थित है। आगे हम देखते हैं इनमें से कौन सा परमार वंश का शासक नहीं था? तो इनमें से कौन परमार वंश का शासक नहीं था? इस तरह के प्रश्न mppsc बहुत अधिक पूछता है। तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसका आंसर रहेगा गांगेय देव। क्या रहेगा इसका आंसर दोस्तों? गांगेय देव इसका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए इस प्रश्न में आपको जो दिख रहा है तो उपेंद्र, मुंज और उदयादित्य ये तीनों जो है मालवा के प्रसिद्ध परमार वंश थे, इनके शासक थे। लेकिन गांगेय देव जो है यह परमार वंश के शासक नहीं थे, यह कलचुरी वंश के शासक थे। किसके थे? कलचुरी राजवंश के यह शासक थे। आपको पता होना चाहिए कलचुरी वंश के जो प्रमुख शासक थे इनमें गांगेय देव को एक पराक्रमी शासक के रूप में देखा जाता था। आगे की इनकी और हम स्टोरी देख लेते हैं। गांगेय देव ने जो परमार शासक थे जो भोज के समकालीन थे, ठीक, गांगेय देव कौन थे? भोज के समकालीन थे। तो इन्होंने भोज राजा जो थे, ठीक है, परमार राजा जो भोज थे और इसके अलावा चोल राजा राजेंद्र के साथ मिलकर चालुक्य राजा जयसिंह पर इन्होंने आक्रमण किया था। लेकिन बाद में क्या हुआ कि जो राजा भोज थे इन्होंने गांगेय देव को ही पराजित कर दिया, ठीक है, बाद में इनकी सुलह हो गई इस तरह से। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं, धंगदेव किस वंश के शासक था? तो धंगदेव जो है यहाँ पर हम देख लेते हैं किस वंश के यह जो है शासक थे, तो जजाग भुक्ति के चंदेल। कौन थे दोस्तों? जजाग भुक्ति के चंदेल वंश के यह शासक थे।
और और ये चंदेल कौन थे? चंदेल जो थे यह प्रतिहारों के सामंत थे। कौन थे? प्रतिहारों के यह सामंत थे। धंगदेव ने 950 ईस्वी से 1007 ईस्वी तक के जो है शासन इन्होंने किया था। यह एक महान विजेता निर्माता थे। उज्जैन के जो प्रसिद्ध मंदिर आप देखते हैं कौन कौन से? पार्श्वनाथ, विश्वनाथ मंदिर का निर्माण राजा धंग ने ही करवाया था। तो दोस्तों आज के हम 25 क्वेश्चन ही इसमें करते हैं। पहला वीडियो था तो आपको कैसा लगा हम सबसे आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। डिस्क्रिप्शन इसी तरह से बताएं या और दूसरे तरीके से अपनाएं, वो भी आप मुझे जो है सजेस्ट कर सकते हैं। और लाइक करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हाँ वीडियो अच्छा है, आगे भी इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।